हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या। स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं Vrat special recipe. तो इस रेसिपी में हम बनाने वाले हैं हलवा केला और सेव का। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इसे बनाना बहुत ही इजी है। अगर आप व्रत किए हैं नवरात्रि में या आपके घर में कोई व्रत किया है तो आप ज़रूर एक बार इस तरह से ये हलवा बनाएं। ये बहुत हेल्दी होता है और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और इसे बनाना भी बहुत ही इजी है। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगता। ये हलवा फलाहार में आता है, आप कोई भी व्रत में इसे बना के खा सकते हैं। ये नहीं है कि सिर्फ नवरात्रि में ही, आप कोई भी व्रत करते हैं तो उसमें आप खा सकते हैं। तो यहाँ आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ छः केले लिए थे। तो इस हलवा को बनाने के लिए हमें थोड़ा सा केला पका हुआ चाहिए, कड़ा टाइप का नहीं लेना है हमें। और यहाँ मैंने लिया है चार सेव, उसे मैंने छोटे आकार में काट लिया है। आप चाहें तो सेव को घीस भी सकते हैं, जो अदरक घिसने वाला होता है तो उसमें आप घीस लें। यहाँ ड्राई फ्रूट्स लिया है मैंने, तो आप अपने पसंद के अनुसार लें। घी लिया है आधी कटोरी, चीनी एक कटोरी और चार इलायची लिया है मैंने। इसे हम कूट लेंगे दरदरा। तो चलिए फिर सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और एक पैन चढ़ाएंगे। तो यहाँ मैंने गैस ऑन करके पैन चढ़ा दिया है। अब इसमें डालेंगे घी। तो घी हमें पूरा डाल देना है अच्छे से और घी को हमें मेट होने देना है। तो यहाँ घी मैंने डाल दिया, आप देख रहे होंगे। और गैस को हमें मीडियम फ्लेम पे रखना है, हाई पे नहीं रखना है। तो घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे केला। तो चलिए पहले केला को डाल लेंगे, उसके बाद सेव डाल देंगे और दोनों को हमें अच्छे से घी में भूनना है। तो चलिए पहले केला को डाल दें। तो केला को पूरा डालना है हमें। ये हलवा बहुत जल्दी बन जाता है, इसे बनाने में ज़्यादा कोई ताम झाम नहीं है फ्रेंड्स। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं। तो यहाँ पूरा मैं डाल दे रही हूँ केला। तो इस तरह से हमें छोटे छोटे आकार में केला को काट लेना है। तो केला पूरा मैंने डाल दिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और घी में इसे हमें 10 मिनट भूनना है अच्छे से, केला और सेव दोनों को। अब डाल देंगे यहाँ सेव। तो गैस को मैं थोड़ा तेज़ कर रही हूँ। अब सेव को डाल देते हैं। तो सेव को अगर आपको हलवा जल्दी चाहिए तो आप सेव को घीस लें तो जल्दी हलवा तैयार हो जाएगा। यहाँ मैंने छोटे आकार में काट लिया है। तो सेव को मैंने डाल दिया। अब दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और 10 मिनट इसे हम भून लेंगे इस तरह से। और इसे चलाना ना छोड़ें, नहीं तो जल जाएगा। तो इसे चलाते रहें, ऐसे चला चला के हमें 10 मिनट भून लेना है।
दस मिनट भूनने के बाद इसमें हम चीनी ऐड करेंगे और ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। दूध को मैंने अभी फ्रीज से निकाला हुआ है, थोड़ा सा इसे नॉर्मल होने देते हैं। ये गर्म दूध था, मैंने फ्रिज में रखा हुआ था फ्रेंड्स, तो अब इसे थोड़ा सा नॉर्मल होने देते हैं। तो यहाँ इसमें हम एक गिलास दूध डालेंगे। तो दस मिनट हो गए हैं मुझे इसे भूनते हुए और ये ब्राउन हो गया है। तो थोड़ा हमें इतना कलर आते तक भूनना है। अब यहाँ डाल देंगे चीनी। तो चीनी आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डालें। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा मीठा पसंद है तो थो, थोड़ा ज़्यादा डालें, नहीं तो कम डालें। यहाँ ड्राई फ्रूट्स मैंने डाल दिया। तो मैंने यहाँ काजू और किशमिश लिया हुआ था, आप कुछ भी ले सकते हैं अपने पसंद के अनुसार। इलायची डाल दिया मैंने और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद इसमें डाल देंगे दूध और दूध को डाल के हमें इसे अच्छे से पकाना है गाढ़ा होते तक, जब तक इसमें सेव और केला अच्छे से ना पक जाए। तो अब दूध डाल देते हैं। दूध भी नॉर्मल हो गया है, तो दूध को डाल दिया मैंने एक गिलास। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें अच्छे से पका लेना है गाढ़ा होते तक। ये हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। व्रत में तो ये हलवा बहुत अच्छा लगता है, आप ज़रूर ट्राई करें। हमारे यहाँ तो इस तरह से व्रत में ये हलवा ज़रूर बनता है। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसे गाढ़ा होने देते हैं और बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे, चलाना नहीं छोड़ेंगे। तो आप देख रहे होंगे ये पहले से बहुत गाढ़ा हो गया। ये देखिए इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमें इतना ही गाढ़ा रखना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाएगा। आप चाहें तो ये प्रेस कर कर के चम्मच से और इसे मेट कर सकते हैं केला और सेव को। तो ये हलवा हमारा झटपट बनकर तैयार हो गया फ्रेंड्स। आप देख रहे होंगे इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा बनाने में। अब मैंने यहाँ गैस बंद कर दिया। अब इसे हम कटोरी में निकाल लेते हैं अच्छे से। तो ये देखिए मैंने कटोरी में निकाल लिया। ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। और अगर आज की मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।